Hello my dear students, myself Vivekanand from Alpha Plus. बच्चे आज हम group theory का बेसिक Lecture-1 शुरू करने जा रहे हैं। ये जो लेक्चर सीरीज़ चलेगा, आ, मैं आपको थोड़ा बता दूंगा कि इसमें क्या-क्या कराया जाएगा और ये कई दिनों तक चलता रहेगा। जब तक हम कंप्लीट group theory का सिलेबस नहीं कर लेंगे तब तक ये चलता रहेगा। फर्स्ट थिंग। सेकेंडली, ये जो लेक्चर्स होने वाले हैं बेटा, ये किन किन के लिए बेनिफिशियल हैं। एक तो जितने भी इंडियन यूनिवर्सिटीज़, जितने भी uni-, इंडियन यूनिवर्सिटीज़ के सिलेबस में group theory है उनके लिए बेनि-, उन बच्चों के लिए बेनिफिशियल रहेगा। दूसरा, अगर आप IIT-JAM का प्रिपरेशन कर रहे हैं, नेट का प्रिपरेशन कर रहे हैं, GATE का कर रहे हैं, DU M.Sc ENTRANCE का कर रहे हैं, यस, ENTRANCE EXAM के परस्पेक्टिव से भी ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट, बेनिफिट देगी, क्योंकि ये देखा गया है कि आजकल जिस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, एक क्वेश्चन के चार ऑप्शंस होते हैं, तो बच्चे उस तरह की पढ़ाई में महारत हासिल करने के चक्कर में साउंड अपना, मतलब अपने आप को साउंड नहीं कर पाते हैं सिलेबस के कंटेंट के हिसाब से। आपको थोड़ा मजबूती के साथ खड़ा होना पड़ेगा, आपको कंटेंट भी वैसे ही चाहिए। आइए ज़रा शुरू करें। देखो बच्चे, सबसे पहले कंटेंट एंड बुक्स। बुक्स के बारे में मैं एंड में बात करूंगा, पहले कंटेंट देख लीजिए। जो भी बच्चा बिगिनर है, जिसने अभी भी शुरू किया है, उसको शायद सारा कंटेंट समझ में ना आए, बट फिर भी स्टिल ये पहला पहला पेज आपके लिए लिखा गया है। बेटा शुरू में ग्रुप्स एंड सब ग्रुप्स होते हैं, then normal sub groups and quotient groups, then group homomorphisms, automorphisms, conjugacy class equation and Sylow theorems. ये कंप्लीट आपका group theory है और इसके अंदर जाने पे आपको पता लगेगा कि ये सब बहुत ज़्यादा वास्ट है, सब कुछ आपको ढंग से पढ़ना पड़ेगा। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, आगे जाके सबको एग्जाम देना ही है। एक तो इंडियन यूनिवर्सिटीज़ के जो कॉलेज में एकेडमिक्स के एग्जाम्स होते हैं उनके लिए लेक्चर बेनिफिशियल है। IIT-JAM के लिए अगर आपको साउंड बनना है, अच्छे से बेसिक वगैरह क्लियर करना है और आप चाहते हैं नया क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकें, तभी भी ये लेक्चर्स आपके लिए बेनिफिशियल है। नेट में, GATE में, T.I.F.R, NBHM, DU M.Sc सब जगह। चलिए आइए देखो बेटा, सबसे पहले basic definition, let us not waste any kind of time. Basic definition, yes, let G be any non empty set and star be any operation. एक सेट लीजिए, एक ऑपरेशन लीजिए, कंबाइन कर दीजिए। ये G is said to be a group with respect to star. पहले तो ये पिक्चर देखो आप, एक नॉन एम्प्टी सेट लिया आपने, उसके साथ एक ऑपरेशन स्टार कंबाइन किया। अब आप और हम इस स्ट्रक्चर को, इस अलजेब्राइक स्ट्रक्चर को पढ़ रहे हैं कि क्या-क्या प्रॉपर्टीज हैं, क्या-क्या प्रॉपर्टीज फॉलो होनी चाहिए कि ग्रुप बन जाएगा। देखो बेटा, पहला है आपका, ये यहाँ से पढ़ते हैं, G said to be a group with respect to star if and only if the following axioms hold. Closure, associative law, identity and inverse. बहुत ध्यान से देखिएगा, मैं डिफरेंट क्वेश्चंस के माध्यम से आपको ये सारी चीजें क्लियर कर दूंगा। आइए पहले now what do mean by closure. देखो मेरे बेटा, अगर यहाँ दो एलिमेंट्स लिया आपने ए एंड बी और यहाँ ऑपरेशन लग रहा है स्टार, तो इनको कंबाइन करने के बाद ये जो ए स्टार बी है ये भी इसी में रहना चाहिए। अब मैं डेफिनेशन तो आपको बता दूंगा, पढ़ भी दूंगा, लेकिन ये जो नोटेशन है ना ए स्टार बी, ये बच्चों को, नए बच्चों को स्पेशली बड़ा परेशान करेगा। देखो मेरे my dear, ये है मॉडर्न अलजेब्रा, सही सुना आपने, मॉडर्न अलजेब्रा एक तरह से मॉडर्न, मॉडर्न का मतलब पुराने सिंबल्स को भूल जाइए, नए सिंबल्स को अपनाइए, थोड़ा मॉडर्न हो जाइए। It's like, it's like, it's like, देखो बच्चे, स्कूल लेवल में आप ए प्लस भी पढ़ते हैं, आपको पता है क्या हो रहा है। स्कूल में आप मल्टीप्लाई पढ़ते हैं, आपको पता है क्या हो रहा है। हाँ जी, अब आप ए स्टार भी पढ़ेंगे। एक सेकेंड, गलत फहमी का शिकार नहीं होना है कि सर ए स्टार भी इन्हीं में से होगा, कोई ज़रूरी नहीं है। ए स्टार बी अगर ऐसा लिख दिया मैंने तो वो एडिशन के लिए स्टैंड कर रहा है, ए स्टार बी अगर मैंने ऐसा लिख दिया तो वो मल्टीप्लिकेशन के लिए स्टैंड कर रहा है। लेकिन अगर मैंने आपको ए स्टार बी दे दिया A B divided by two, तो आप सबको दिख रहा है ये multiplication, this is not multiplication, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन होता तो ए बी होना चाहिए। लाइक अभी बहुत सारी चीज़ें आएंगी। मान लीजिए आपने लिख दिया A star B is equal to A plus B minus A B, इस तरह की चीज लिख दी, तो ना तो ये एडिशन है मेरे बेटा, ना ये मल्टीप्लिकेशन है। तो इन सब चीजों के लिए हर नए बच्चे को तैयार रहना चाहिए, ये सब चीजें आप पढ़ेंगे। अभी अपने आप को साथ साथ चलाइए, जो सब्जेक्ट चल रहा है उसके साथ। आओ, तो मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ, ये जो सिंबल है आपका star, it can be addition, it can be multiplication. हाँ, दुनिया में इनके अलावा भी ऑपरेशंस होते हैं। मॉडर्न अलजेब्रा में आपको वही चीजें पढ़नी है। For example modulo, additive modulo, multiplicative modulo and so many things, so many other things we will have. आइए बेटा, तो जब ये चार एक्सियम्स किसी सेट के अंदर फॉलो करती हैं तो वो ग्रुप हो जाता है। अच्छा, पहला एक्सियम क्या है? क्लोजर। क्लोजर अगर मेरे बेटा आप ध्यान से देख पा रहे हैं, सो सी एल ओ एस, इसके बाद अगर मैं एस ई डी लगा दूं, क्लोज्ड, क्लोजर, क्लोज्ड, हाँ जी क्लोज्ड, ये क्लोजनेस के लिए स्टैंड करता है मेरे बेटा। क्लोजनेस का मतलब if the room is closed, अगर कमरा बंद है, nobody can go out, same here, यही क्लोजर है मेरे बेटा, बस। इसीलिए आप देखेंगे एडवांस टेक्स्ट में या कुछ अच्छी किताबों में क्लोजर की जगह क्लोजनेस लिखा है, क्लोजनेस। सो ये ए बी अगर जी में है तो बेटा ए स्टार बी भी जी में ही होना चाहिए। नंबर टू, एसोसिएटिव लॉ। बच्चा कहेगा sir A star B star C, A star B star C, कुछ नहीं है, बहुत आसान है। अरे बेटा आसान तो है, देखो तो सही है क्या वो। ये आप राइटिंग पोजीशन नहीं चेंज कर सकते, आप खाली कंसेक्यूटिव एलिमेंट्स को ब्रैकेट्स के थ्रू कंबाइन कर सकते हैं। यस, ये तीन एलिमेंट्स के लिए भी होगा, यही चार एलिमेंट्स के लिए भी हो जाएगा। मान लीजिए आपको चार के लिए लिखना है, A star B star C star D, तो बेटा मेरे मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, मैं कॉन्सेक्यूटिव एलिमेंट्स को तो कंबाइन कर सकता हूँ, मैं इसी को ऐसे लिख सकता हूँ, और मैं सारा का सारा ये जो मैंने लिख के बताया आपको सब बर्बाद कर सकता हूँ ये करके। देखिए ये स्टेप ओके है, ये स्टेप ओके है, ये स्टेप ओके नहीं है। यस, आप सबको यही सीखना है।
In case of associative law और वैसे भी आप राइटिंग पोजीशन नहीं चेंज कर सकते। इस बात को गांठ गांठ बाँध लीजिए, पकड़ के रख लीजिए कि GROUP THEORY में एलिमेंट्स लिखते वक्त आप उनका राइटिंग पोजीशन नहीं चेंज कर पाएँगे, कर ही नहीं सकते। वो अपराध है बेटा, अपराध है मॉडर्न अलजेब्रा में राइटिंग पोजीशन चेंज करना। तो क्या कर सकते हैं सर हम? बेटा बस कॉन्जिक्यूटिव एलिमेंट्स को कंबाइन कर सकते हैं ब्रैकेट्स के थ्रू। तो यहाँ से आप ये लिख सकते हो, ये भी लिख सकते हो, बट ये, ये नहीं, लास्ट वाला नहीं लिख सकते। आपने देखा हमने यहाँ राइटिंग पोजीशन चेंज कर दिया। This is not allowed in, this is not allowed in group theory. सही सुन रहे हैं आप, ये गलत चीज़ है, गलत स्टेप, इसको तो हटा ही दो आप, दिस इज रॉन्ग। अच्छा जी, क्लोजर आपको समझ में आ गया, क्लोजनेस के लिए स्टैंड करता है। उसके बाद एसोसिएटिव लॉ में सिर्फ राइटिंग पोजीशन चेंज नहीं करना है, बाकी ब्रैकेट्स के थ्रू आप दो एलिमेंट्स को कंबाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका आइडेंटिटी और इनवर्स। हाँ जी, सही सुना आप लोगों ने, आइडेंटिटी आ गया मेरे बेटा और इनवर्स भी आ गए हैं। आप सभी लोगों ने ट्वेल्थ क्लास में मैट्रिसेस में आइडेंटिटी मैट्रिक्स पढ़ा था, बहुत अच्छे से पढ़ा, तभी तो यहाँ हो। ट्वेल्थ क्लास में, उसी ट्वेल्थ क्लास में आपने एक मैट्रिक्स का इनवर्स निकालना भी सीखा था, ठीक है। तो जो काम आइडेंटिटी वहाँ करता है, ठीक है, जो काम इनवर्स वहाँ करता है बेटा, वो सिर्फ मैट्रिसेस का सेट था। अब आइडेंटिटी इनवर्स तो फंक्शंस में भी आ सकता है, आइडेंटिटी इनवर्स तो नंबर्स में भी आ सकता है, मतलब अलग-अलग सेट्स में आइडेंटिटी इनवर्स काम कर सकता है। अलग सेट का आइडेंटिटी अलग होगा, अलग सेट का इनवर्स अलग होगा। सब जगह मैट्रिसेस तो आपको मिलेंगे नहीं, तो मैट्रिक्स का रेफरेंस क्यों लिया सर आपने? बेटा वो इसीलिए लिया है ताकि आपको तुरंत समझ में आ जाए, तुरंत आपके दिमाग में घुस जाए। आओ, तो एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी देखिएगा, ये बहुत खास है। ये all of you, there is a, there is a special element, there is a special element called E. भाई बहुत ही खास है और बहुत दिनों तक ये आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। इसका रोल देखिए क्या है, किसी भी एलिमेंट के साथ इसको कंबाइन कर दीजिए। जैसे ट्वेल्थ क्लास में करते थे आप, ट्वेल्थ क्लास में क्या करते थे, ए मैट्रिक्स है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, तो आप क्या करते थे, A I equal to I A equal to कितना आता था, ए, वही चीजें हैं, A star E, E star A is equal to A, चाहे ए कुछ भी हो। अच्छा, अब यहाँ जो आपको नोटिस करना है वो ये बात है मेरे बेटा कि, अ, ये जो सिंबल है आपका A star E, E star A, ये एडिशन में, ये मल्टीप्लिकेशन में, ये मॉड्यूलो, एडिटिव मॉड्यूलो में, मल्टीप्लिकेटिव मॉड्यूलो में और अदरवाइज भी आपको स्टार के हिसाब से आइडेंटिटी ये सारा कुछ निकालना पड़ेगा। मतलब ये ना समझें आप, आप ये गलतफहमी का शिकार ना हो कि ई का वैल्यू हर सेट में सेम होगा, डिफरेंट सेट्स में ई का वैल्यू डिफरेंट होगा। राइट नाउ आप ये याद रखिए कि GROUP THEORY में ग्रुप लिखते वक्त आइडेंटिटी सिंबल ई, ई से, ई से ही नोट करना है। चलिए ये ट्वेल्थ क्लास के मैट्रिक्स जैसे समझ में आ गया। अब फोर्थ पे आइए, एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स पे आ जाइए, वही ट्वेल्थ क्लास बिल्कुल वैसे ही जैसे होता था ट्वेल्थ क्लास में। क्या होता था वहाँ बेटा, A A inverse equal to A inverse A equal to identity. तो यहाँ क्या होगा, ये ए है, इसका इनवर्स ले आइए, you better know what will happen, A star A inverse A inverse star A equal to identity. Clear हो गया आप लोगों को? तो जिस भी जिस भी सेट में चार एग्जाम्स फॉलो हो गई, जिस भी सेट में चार एग्जाम्स प्रूव हो गई, उसी को ग्रुप बोला जाएगा। अब आगे बढ़ने से पहले सुनो भाई, क्योंकि आप अलग अलग बुक्स को भी रेफर कर सकते हैं, जाहिर सी बातें करेंगे, तो मेरे बेटा डिफरेंट बुक्स में आपको ये सिंबल्स देखने को मिलेंगे। इसको बोला जाता है group axiom number one, this is group axiom number two, this is group axiom number three, this is group axiom number four. Suppose मान लीजिए एक सेट में आपके पास जी वन ट्रू हो गया, जी टू ट्रू हो गया, जी थ्री भी ट्रू हो गया, लेकिन जी फोर ट्रू नहीं हुआ, तो क्या हम उसको ग्रुप बोल पाएँगे? बिल्कुल भी नहीं। ग्रुप होने के लिए चारों चीज़ें फॉलो करनी चाहिए, closure, associative law, existence of identity and existence of inverse. अच्छा, अभी तो group theory चल रहा है, आगे जाके आपका रिंग थ्योरी आएगा, उसमें group theory आना चाहिए। बिना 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 group theory के रिंग थ्योरी किसी को आ ही नहीं सकता, बिल्कुल नहीं आ सकता। लाइकवाइज लाइकवाइज उन दोनों के बाद आपको लीनियर अलजेब्रा भी पढ़ना है बेटा, उसमें भी सारा अलजेब्राइक स्ट्रक्चर है। थोड़ा सा परेशानी होती है, थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा परेशानी होती है अगर ग्रुप्स और रिंग्स का बेसिक आपको नहीं पता। जैसे वेक्टर स्पेस के टाइम पे, लीनियर अलजेब्रा के टाइम पे आपको फील्ड पढ़ना पड़ेगा, तो आप परेशान हो जाएँगे। सब कुछ यहीं से शुरू हो रहा है, मॉडर्न अलजेब्रा में सब कुछ यहीं से शुरू हो रहा है। देखो हाँ जी, जिस भी सेट में चारों चीज़ें फॉलो कर गई उसी को ग्रुप बोला जाएगा। अब मैं डिफरेंट क्वेश्चंस के माध्यम से आपकी लाइफ में एंटर करने जा रहा हूँ, मेरे साथ आ जाओ बेटा। देखिए पहले वेरियस एग्जांपल्स, यस, यहाँ कुछ बहुत बेसिक चीज़ें लिखी हैं, मैं पूरा प्रॉपर प्रेजेंट करके नहीं दिखाऊँगा, मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ। पूरा प्रॉपर प्रेजेंटेशन इस तरह के क्वेश्चन में होगा अभी, आप लोग बस साथ आ जाइए प्लीज़, बच्चों की तरह साथ आ जाइए। बेटा Z plus Q plus R plus C plus, अब जिस बच्चे को ये नहीं पता कि N क्या चीज़ है, Z क्या चीज़ है, Q क्या चीज़ है, R क्या चीज़ है, C क्या चीज़ है, बेटा थोड़ा सा तो लेवल लेके आना पड़ेगा आपको। Natural numbers, integers, rational numbers, real numbers, complex numbers. अगर साइज के बारे में बात करें तो N Z में कंटेंट है, Z Q में कंटेंट है, Q R में कंटेंट है, R C में कंटेंट है, C सबसे बड़ा होता है। और देख लीजिए हमें बहुत दूर जाना है, अलजेब्रा कोई अभी नहीं ख़त्म हो रहा है, बहुत दिन तक चलता रहेगा। यस, एन जेड का पार्ट है, जेड क्यू का पार्ट है, क्यू आर का पार्ट है, आर सी का पार्ट है। हाँ जी, मैंने यहाँ जेड प्लस लिखा है, क्यू प्लस लिखा है, आर प्लस लिखा है, सी प्लस लिखा है। अब बाकी सब चीज़ें आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं मोटे तौर पे। देखो मेरे बेटा, बच्चों की तरह डिस्कस कर रहा हूँ मैं, इसमें आपको प्रॉपर प्रेजेंटेशन नहीं हुई, ये बहुत बेसिक चीज़ है, आपको समझ में आ जाएगा। Just just listen to me carefully all of you. मैं अभी थोड़ी देर पहले जो बात कर रहा था, थोड़ी देर पहले बेटा मैंने अभी आपको बताया कि G comma star, G comma star, अगर ये इसकी जगह जी कॉमा प्लस हो गया तो क्या होगा मेरे बेटा, और इसी की जगह जी कॉमा डॉट हो गया तो क्या तो क्या होगा मेरे बेटा। बस सुन लीजिए बेटा, ये कोई भी ऑपरेशन है, स्टार इज एनी ऑपरेशन, यहाँ स्टार की जगह प्लस है तो इस तरह के अगर ग्रुप बन गया तो इस तरह के स्ट्रक्चर को बोला जाएगा एडिटिव ग्रुप, एडिटिव ग्रुप। और ये लाइकवाइज इस तरह के स्ट्रक्चर को बोला जाएगा multiplicative group. That should be very very clear, okay. उसके बाद यहाँ पे आइडेंटिटी और इनवर्स का क्या खेल है, छोटा सा देख लीजिए।
भाई ये तो कराना ही पड़ेगा, आप लोग प्लीज ध्यान से देखना, सभी बच्चे, सभी लर्नर्स, सभी बिगिनर्स, अगर उन्होंने कुछ नहीं बोला है सिंबल के बारे में तो आइडेंटिटी, यस अभी मैंने बताया भी था बेटा, आइडेंटिटी को आपको ई ही लेना पड़ेगा, ई। बट यहाँ तो उन्होंने ऑपरेशन बता दिया, तो यहाँ का ई कितना होगा, यहाँ का ई कितना होगा, आओ ज़रा मेरे साथ देखो मेरे बेटा, आइडेंटिटी का रोल क्या होता है, A star E equal to E star A equal to A होना चाहिए। अब यही चीज़ यहाँ लिखेंगे अगर आप प्लस में, तो आप कह रहे थे ए स्टार ई जो है सर ए के बराबर आना चाहिए फाइनली। बेटा यहाँ का ऑपरेशन प्लस है, तो ए में मैं कितना ऐड करूँ कि ए आई, anybody can make out zero, zero है, बच्चों की तरह ऑब्जर्व कर लो ना, क्या हो गया। तो यहाँ पे आइडेंटिटी जो है मेरे बेटा ई जो है वो जीरो हो गया। अच्छा अब यही चीज़ यहाँ पे भी देख सकते हैं आप लोग, बच्चों की तरह नहीं करेंगे तो कैसे चलेगा। ए स्टार ई मेरे बेटा ए के बराबर होना चाहिए, यहाँ का स्टार तो मल्टीप्लिकेशन है, ए में कितना मल्टीप्लाई करेंगे आप लोग कि ए आएगा, ऑब्वियसली वन। यस, ये छोटी सी बात सबको समझ में आ गई होगी। तो बेटा यहाँ से आपको पता लगता है आपको ऑपरेशन का रिस्पेक्ट करना चाहिए। जब कुछ नहीं बोला तो आइडेंटिटी ई लेना है, जब प्लस बोल दिया तो आइडेंटिटी जीरो लेना है, जब डॉट बोल दिया तो आइडेंटिटी वन लेना है। नेक्स्ट, अब यही चीज बच्चों की तरह, बच्चों की तरह करो इनवर्स के लिए। इनवर्स में क्या बताया था मेरे बेटा, A star A inverse is identity होना चाहिए। तब यहाँ आ जाइए बेटा, अगर आप लिख रहे हैं A star A inverse is identity, question number one, यहाँ का आइडेंटिटी तो जीरो है आपके सामने। क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ का स्टार क्या है, स्टार, स्टार तो प्लस है, जल्दी से बता दो ए में कितना ऐड करेंगे कि जीरो आएगा, कोई भी बच्चा बता सकता है। फाइव में कितना ऐड करेंगे, सेवन में कितना ऐड करेंगे कि जीरो बन जाएगा, नेगेटिव, उसका नेगेटिव, यस। तो यहाँ दिख रहा है आप लोगों को कि बेटा जो ए इनवर्स वहाँ हुआ करता था यहाँ माइनस ए है। अभी देखिएगा बहुत अच्छा डिस्कशन चलेगा, चल रहा है। अब यहाँ आ जाओ, A star A inverse is identity. Question number one, what is the identity of the set? One. Question number two, what is operation? तो ए में कितना मल्टीप्लाई करोगे कि वन आएगा, फाइव में कितना मल्टीप्लाई करेंगे कि वन आ जाएगा, सेवन में कितना मल्टीप्लाई, बच्चों की तरह करिए, बच्चों की तरह आपके अंदर चली जाएँगी चीजें आराम से। स्मार्ट नहीं बनिए, समझदार बनिए। हाँ जी, अब ये मोटी मोटी बातें मैंने आपको बता दी। अब ये मोटी मोटी बातों के बाद सिंपल ऑब्जर्वेशन आप सबके लिए, बेटा ये ज़रूरी चीज़ है, <clears throat> ज़रा ध्यान से देखिएगा। क्या करें भाई, बताना तो पड़ता ही है।
अपना अच्छे से नोट्स वगैरह बना लीजिएगा। यस, आइडेंटिटी क्या होगा और इनवर्स ऑफ ए क्या होगा। अभी आपने देखा इस केस में आइडेंटिटी ई है, इसमें जीरो है, इसमें वन है, इस केस में इनवर्स ऑफ ए इनवर्स है, इस केस में माइनस ए है और इस केस में वन बाई ए है। अब छोटी छोटी बातें जो आपको याद रखनी है, ध्यान में रखनी है बेटा। पी बाई क्यू अगर किसी सेवन्थ क्लास के बच्चे से पूछेंगे, छोटी क्लास के बच्चे से पूछेंगे कि भाई पी बाई क्यू कब डिफाइंड होता है, कब एग्जिस्ट करता है, वो इमीडिएटली बोलेगा when Q is non zero. Yes, Q is non zero. तो वन बाई कब डिफाइंड होगा, कब एग्जिस्ट करेगा, when A is non zero, पहली बात। दूसरा, दूसरा हम सभी लोग, हम सभी में आप भी हैं, हम मैं भी हूँ, आप भी हो, मैं भी हूँ बेटा। अगर आप लोगों को बोला जाए इनवर्स, इनवर्स के लिए बोला जाए इनवर्स, तो इमीडिएटली ध्यान आता है इनवर्स ऑफ ए का मतलब वन बाई। नहीं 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 नहीं, you should respect the operation, you should respect the operation. यहाँ देखिए जरा, inverse of A one by A, नहीं, बिल्कुल भी नहीं सर, वहाँ तो है, अरे वहाँ है ना, यहाँ तो नहीं है। तो you should respect the operation, यहाँ से पता लगा आपको। यस, तो बेटा ये मैं आप लोगों के लिए लिख रहा हूँ, आप लोग जरा ध्यान से देखिए। मैंने मार्क भी कर दिया है, आप लोग भी अपने नोटबुक को मार्क कर लीजिएगा। Inverse need not be one by, for example matrix का इनवर्स, क्या किसी मैट्रिक्स का इनवर्स वन बाय मैट्रिक्स होता है? नहीं, वो तो हमारे मन पे ऐसे इफेक्ट पड़ा हुआ है कि इनवर्स ऑफ ए लिखेंगे तो वन बाय ए आएगा, मैट्रिक्स में तो नहीं होता ऐसा। किसी फंक्शन का इनवर्स वन बाय फंक्शन होता है। जरा ठहरो, what is sine inverse x? कभी आपने साइन इनवर्स एक्स को वन बाय साइन एक्स लिखा? जब वहाँ नहीं लिखा तो यहाँ क्यों? समझ रहे हैं? You must respect the operation, ध्यान रखिएगा GROUP THEORY में ये चीज इंपॉर्टेंट है। तो अभी आप लोगों को इन जनरल समझा दिया गया है कि आइडेंटिटी को क्या सिंबल से डिनोट करेंगे, इनवर्स को क्या सिंबल से डिनोट करेंगे आप लोग। बट अगर ऑपरेशन चेंज है, जैसे कि प्लस और डॉट बच्चे बचपन, बचपन से पढ़ते हैं, तो ये चीज समझ में आ गई। अब बिल्कुल बेसिक एग्जाम्पल देखो बेटा, ये करते हैं अभी। देखो मेरे बेटा, मैं इन सेट्स के बारे में बात कर रहा था, Z plus Q plus R plus C plus group है या नहीं है, फटाफट से देखिए जरा। मैं सिर्फ Z प्लस के लिए डिस्कस करूँगा मेरे बेटा, ओनली Z प्लस, बाकी के लिए आप अपने आप देख लीजिएगा। क्लोजर सभी बच्चे देखें, ये बच्चों वाला डिस्कशन हो रहा है, जैसे दो बच्चे बैठते हैं, दो फ्रेंड्स बैठते हैं, आपस में डिस्कस हो रहा है, वैसे ही डिस्कस हो रहा है। प्रॉपर प्रेजेंटेशन आपको कहीं भी मिल जाएगा, जो न्यूमेरिकल आपको भी कराए जाएँगे वो करिएगा जरा ढंग से। यहाँ बच्चों वाला डिस्कशन चल रहा है बेटा। क्लोजर जल्दी से बता दो, अगर मैंने दो इंटीजर्स लिए तो क्या उनका सम भी इसी में आएगा? डेफिनेटली, कोई भी दो इंटीजर्स सम अप करके देखिए ना, two plus three, two plus nine, five plus seven, वो भी तो जेड में ही है। अच्छा माइनस वाले ले लो, what is minus two combined with plus with minus seven, you know you know you know. तो अगर ए भी इसमें है तो बेटा ए प्लस बी भी इसमें होगा, तो बहुत ऑब्वियस चीज़ है, तो क्लोजर छोड़ दीजिए। उसके बाद एसोसिएटिव लॉ, वैसे देख लो यार बच्चों की तरह, what is 2 plus 3 plus 4, is it same as 2 plus 3 plus 4? Yes it is. तो उसमें ज़्यादा माथा पच्ची नहीं करनी है अभी आप लोगों को। अकेडमिक्स के लिए ज़्यादा एसोसिएटिव लॉ से ज़्यादा पंगा नहीं लेना है, बहुत अच्छा होता है वो। क्लोजर हो गया, एसोसिएटिव लॉ हो गया। बेटा इसका आइडेंटिटी देखिए और इसी का इनवर्स देखिएगा बच्चों की तरह। हाँ जी, मैंने अभी कुछ समझाया था आप लोगों को। बेटा प्लस के केस में और मल्टीप्लिकेशन के केस में आइडेंटिटी इनवर्स अलग से बताया गया है आपको। प्लस के केस में आइडेंटिटी क्या होता है? जीरो। क्या ये सेट जीरो को सच में कंटेन करता है? डेफिनेटली। तो वही उसका आइडेंटिटी है भाई। आइडेंटिटी जीरो लीजिए, ये भी आ गया। इनवर्स, एडिशन में इनवर्स, सारा झगड़ा ही तो उसका था। इनवर्स का मतलब वन बाय थोड़े ना बोलेंगे हमेशा। एडिशन में इनवर्स माइनस है बोला गया आपको, माइनस है। तो बेटा ये बताइए जरा जल्दी से, अगर यस मैं जरा यहाँ पे ध्यान से देखना बेटा, क्योंकि जवाब तो आप ही को देना है। हाँ जी, what is inverse of 2? Minus two. What is inverse of minus three? Three. What is inverse of 0? 0। आप बताओ जरा, क्या सारे एलिमेंट्स का एडिटिव इनवर्स वहीं नहीं बैठा हुआ है? तो ये तो ग्रुप हो गया। आप मेरी बात समझ गए बेटा। ए अगर z में है तो this implies minus A भी z में है। मेरे बेटा मैं इसको प्रॉपरली प्रेजेंट नहीं कर रहा एग्जाम वाइज, मैंने बच्चों वाला डिस्कशन किया है कि ऑपरेशन आपके सामने आ गया है, सेट आपके सामने आ गया है, जल्दी से दो फ्रेंड्स की तरह डिस्कस कर लो कि भाई चारों एग्जाम्स वेरीफाई हो पाएँगे या नहीं हो पाएँगे। अब, अब, अब इस सब्जेक्ट को बहुत क्लासिकली प्रेजेंट करने का टाइम आ गया। अभी आपको और हमें डेफिनेशन क्लियर हो गया। अब हम करेंगे ट्रिमेंडस एग्जाम्पल्स जो आपकी आँखें खोल के रख देंगे, इतने टफ भी नहीं है। देखिए यहाँ लिखा है वेरियस एग्जाम्पल्स, ये थे बच्चों वाले एग्जाम्पल्स, अब थोड़ा बड़ों वाले एग्जाम्पल करेंगे बेटा। सॉरी, देखिए ये सेट देखिएगा। Define an operation star on r minus minus 1 by a star b is equal to a plus b plus ab. Yes, question number 1. Is it addition? Not at all. क्यों? एडिशन होता तो a plus b लिखना चाहिए था। Is it multiplication? Not at all. क्यों? अगर मल्टीप्लिकेशन होता तो सिर्फ आपको ए भी लिखना चाहिए था। आप समझ गए ना, ये एडिशन है ना ये मल्टीप्लिकेशन है, विचित्र तरह का अलग तरह का मॉडर्न ऑपरेशन है। यस, अच्छा, शो दैट जी, इसको जी मान लीजिए जो भी आपका गिवन सेट है, r minus minus one is a group with respect to star. जरा साथ आ जाइएगा बेटा, इसका closure associative law identity inverse properly present करके दिखाएँगे और सभी बच्चों के लिए ऐसे ही करना चाहिए आप लोगों को, सब बच्चों के लिए कह रहा हूँ, ऐसे ही करना चाहिए कोई भी क्वेश्चन। देखो मेरे बेटा, सबसे पहले ये सेट देख लीजिए है क्या चीज़। अगर ज़्यादा अंदर जाना है आप लोगों को तो बेटा जी में आपने लिया सब कुछ लिया, बस माइनस वन नहीं लिया, यानी पूरी की पूरी रियल लाइन में माइनस इन्फिनिटी इन्फिनिटी में बस माइनस वन नहीं लिया है आपने। तो बेटा जरा इसका मतलब बताइए, what is the meaning of saying x belongs to G? X belongs to G का मतलब एक्स बिलोंग करेगा आर माइनस माइनस वन में, तो वो कुछ भी हो सकता है, बस माइनस वन के बराबर नहीं होगा। This, this should be clear. ठीक है जी, ये तो समझ में आ गया। नेक्स्ट थिंग, अब इसका क्लोजर, एसोसिएटिव, आइडेंटिटी, इनवर्स देखो बेटा। सबसे पहले क्लोजर, बहुत शांत मन से देखिएगा, बहुत शानदार चीज है closure. If A comma B belongs to G, तो हमें पता है क्लोजर के हिसाब से अगर ए बी इसमें ए बी, तो बेटा ए स्टार बी भी इसी में होना चाहिए, होना चाहिए। अब ए स्टार बी की शक्ल देखिए, आप सोच रहे होंगे कि ए बी से ये सारी चीजें आएँगी कैसे, देखो बड़े आराम से आएँगी, बहुत आराम से, बहुत आराम से। देखिए अगर ए बी जी में है मेरे बेटा, this implies A comma B belong कर रहा है आर माइनस माइनस वन में, यानी ए कुछ भी हो जाए माइनस वन नहीं होगा, बी कुछ भी हो जाए माइनस वन नहीं होगा। उसके बाद क्या करें, ऐड कर दीजिए। हाँ जी, A plus one is non zero and B plus one is non zero, just multiply them. This implies A plus one multiplied with b plus 1 is not equal to zero. Zero. Numbers हैं, अ, नंबर्स रियल नंबर्स की तरह बात करें अगर हम, तो दो नंबर्स नॉन जीरो तो उनका प्रोडक्ट भी नॉन जीरो होगा। लेट अस ये प्रोडक्ट क्या है मेरे बेटा, A B plus A plus B plus one is non zero. चलिए, this implies A B plus A plus B is not equal to minus one. जरा देखिए ध्यान से, क्या ये क्वांटिटी, ये क्वांटिटी यही नहीं है? अरे तो यही आ गया, बात बात में आ गया ना। सो दिस इम्प्लाइज, देखा बेटा लॉजिक, लॉजिक ऑलवेज विंस। बेटा अगर ये माइनस वन नहीं है तो ये पूरी रियल लाइन में बिलोंग कर सकता है, लेकिन माइनस वन नहीं होगा। तो I hope this is very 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 clear to all of you कि क्या लॉजिकल तरीके से आपका एसोसिएटिव लॉ, ये सॉरी मैं क्लोजर प्रूव हो गया। तो बेटा पहला एग्जाम क्लोजर था, सेकंड एग्जाम में आप और हम बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाएँगे, एसोसिएटिव लॉ इज ऑब्वियस, छोड़ दीजिए उसको। सर ये, ये एग्जाम में क्या लिखेंगे, ये लिखिएगा, it is obvious, clearly we can show A star B star C is equal A star B star C, कुछ नहीं है उसमें, वो अलग से शो नहीं करना, उसमें टाइम नहीं खराब किया करो। शुरू शुरू के क्वेश्चंस के लिए कह रहा हूँ, उसमें टाइम नहीं खराब की-, कीजिए। तो टाइम लगाना है अगर आप लोगों को अपना टैलेंट दिखाना है ना, तड़प रहे हैं टैलेंट दिखाने के लिए, ट्वेल्थ क्लास में दिखाया तो था। अगर आपको अपना टैलेंट दिखाना है, आपका टैलेंट क्लोजर में, आइडेंटिटी में, इनवर्स में दिख जाएगा बेटा, वो एसोसिएटिव लॉ पे ध्यान भी नहीं देगा आपका टीचर अगर आप लिखेंगे, ठीक है। तो एग्जाम नंबर टू के लिए मैं एक लाइन लिख रहा हूँ आप, आप लोगों के लिए, इधर ये जो छोटी सी लाइन है, axiom number two associative law, यही लिखेंगे बार बार जहां जहां ऑब्वियस होगा। Clearly we can show A star B star C is equal to A star B star C. ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई, कोई मेरी बात मानो, कोई कोई परेशानी नहीं, छोड़ दीजिए। सेकंड एग्जाम भी हो गया। अब आते हैं अपना टैलेंट दिखाने वाले एग्जाम्स पे। आप लोगों के लिए कह रहा हूँ बेटा, मैं तो क्या ही दिखाऊँगा टैलेंट। क्लोजर हो गया मेरे बेटा, आइडेंटिटी पे आ जाओ, एग्जाम नंबर थ्री। हाँ जी, आप सबसे क्वेश्चन है फिर से बेटा, क्या ये एडिशन है, क्या ये मल्टीप्लिकेशन है? हैड देयर बीन एडिशन और मल्टीप्लिकेशन, अगर एडिशन होता इमीडिएटली आँख बंद करके आइडेंटिटी जीरो होना चाहिए था, अगर मल्टीप्लिकेशन होता आँख बंद करके आइडेंटिटी वन होना चाहिए था। लेकिन ना तो ये एडिशन है ना ये मल्टीप्लिकेशन है, फिर आइडेंटिटी कैसे निकलेगा? निकलेगा नहीं, आपको निकालना है प्रॉपर तरीके से। तभी तो मैं कह रहा हूँ सबसे क्लासिकल क्वेश्चंस करने जा रहे हैं हम। आइए देखिए आइडेंटिटी कैसे निकालेंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा बेटा, निराश नहीं करना अपने आप को। सपोज, सपोज मान लीजिए ये जी स्टार है, आपने मान लिया ई इसका आइडेंटिटी है, suppose E is the identity of G, of course बेटा अगर ये आइडेंटिटी है किसी भी दूसरे एलिमेंट के साथ उसको कंबाइन कर दीजिए तो, तो आ जाएगा। आप कहेंगे सर इसका वैल्यू कितना, वैल्यू निकालने के लिए बता रहा हूँ, वैल्यू निकालने के लिए बता रहा हूँ। Therefore A star E, this should be A for all A belongs to G. That is, ये क्या चीज है, A plus E plus A is A, that is E plus A is zero, you know A से ए कैंसिल हो गई, that is one plus A along with E is zero. Just wait, algebra हमें सिखा, अलजेब्रा ही पढ़ रहे हैं हम, अलजेब्रा हमें सिखाता है, लॉजिक भी हमें सिखाता है कि भाई अगर दो क्वांटिटीज का है तो नंबर से, खैर नंबर से रियल नंबर्स, अगर दो रियल नंबर्स का प्रोडक्ट जीरो है तो या तो पहले वाला जीरो होगा या दूसरे वाला जीरो होगा या दोनों जीरो हो जाएँगे, है ना। यही हो सकता है भाई, यही हो सकता है बच्चों की तरह अगर बात करें तो। आओ मेरे बेटा, पहले वाला जीरो अगर हो गया तो बेटा वन प्लस ए जीरो हो जाएगा, यानी ए माइनस वन हो जाएगा। अब ये बताइए, अगर आपने एक ग्रुप से लिया है और जी स्टैंड कर रहा है आर माइनस माइनस वन के लिए, तो क्या ये ए भाई साहब वन माइनस वन के बराबर हो सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। आप ही बता दो जरा क्या जीरो होगा। लॉजिक क्लियर हो गया? लॉजिक ऑलवेज विंस, वो आपको झुकने नहीं देगा, वो आपको गिरने नहीं देगा अगर आपके पास सही तरह का लॉजिक है तो। दैट इज क्लियर हो गया। तो बेटा इस ग्रुप का, ये जो ग्रुप बनने जा बना नहीं है, इस सेट का आइडेंटिटी जीरो है, जीरो है। अब, अब इस सेट का इनवर्स निकालेंगे, सेट का नहीं एलिमेंट का इनवर्स निकालेंगे। आइए, आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा जो मैंने बताया है। देखो मेरे बेटा, बहुत ध्यान से देखिएगा।
Yes, closure, identity and lastly आपका इनवर्स। क्लासिकली करने की कोशिश करेंगे आप और हम। इनवर्स के लिए कैसे चलोगे मेरे बेटा, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस में चलना है। ये जी है, मान लीजिए ए का इनवर्स ये वाला सिंबल है। अब आपको एग्जैक्टली <coughs> इन दोनों को कंबाइन करके आइडेंटिटी आएगा एंड अगेन आगे जाके ए इनवर्स का एग्जैक्ट वैल्यू भी पता लग जाएगा। सही सुना आपने। आइए, suppose A belongs to G and that A inverse is its inverse, ये सिंबल है। So therefore A star A inverse should be identity. मैं जानबूझ के ई नहीं लिख रहा क्योंकि इसका ई है ही नहीं, इसका ई तो जीरो है। आओ बेटा जरा बताओ इसका क्या लेफ्ट साइड का क्या मतलब है। यहाँ से A plus A inverse plus A A inverse, और आइडेंटिटी कितना है यहाँ का भी निकाला था बेटा आपने, zero. So that means A inverse plus A A inverse equal to minus A, that is 1 plus A along with A inverse is A. हाँ जी, आप सभी बच्चे बिल्कुल सही चीज देख पा रहे हैं। यहाँ से ए इनवर्स का वैल्यू आपके सामने निकलने जा रहा है। छोटे बच्चों से पूछें, अगर स्कूल के बच्चों से पूछें कि भाई this is something over something कब डिफाइंड होगा, इमीडिएटली वो, वो बोलेगा कि जब इसका डिनोमिनेटर नॉन जीरो होगा। डिनोमिनेटर नॉन जीरो यानी 1 plus A should not be zero, यानी A should not be minus one. वो तो शुरू से लेके चल रहे हैं। आपको दिखा उसका यूज कहाँ कहाँ हो रहा है, कहाँ कहाँ हो रहा है भाई देख लीजिए। I hope this axiomatic approach, this practical approach, ये बहुत ज़्यादा आपको एक्साइटेड लगा होगा। ऐसे ही आगे वाले क्वेश्चंस में भी लगाएँगे हम। क्लियर हो गया मेरे बेटा? चलिए अब आगे चलते हैं। अपना पॉज करके नोट्स वगैरह आप अच्छे से बना सकते हैं। क्लोजर कर लिया बेटा हमने। एसोसिएटिव लॉ में लिख दीजिएगा clearly we can show. Identity आपके सामने है, इनवर्स आपके सामने है। इस प्रेजेंट क्वेश्चन ने आपको एक संदेश दिया है, जब कभी भी ऑपरेशन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो, हाँ जी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, जब मॉडर्न, मॉडर्नाइज कर लेंगे ऑपरेशन को, तो आपको ऐसे चलना चाहिए। ठीक है जी, नेक्स्ट ये वाला क्वेश्चन देखिए। Define operation star on Q plus, Q plus देखो मेरे बेटा, क्यू सारे रैशनल नंबर्स हो गए बेटा, Q plus positive rational numbers हो गए, Q minus negative, negative rational numbers हो गए। तो क्यू प्लस में टू बाई थ्री आएगा, सेवन बाय फाइव आएगा। क्यू माइनस में माइनस टू बाई थ्री आएगा, माइनस सेवन बाई फाइव आएगा, समझ रहे हैं? यू नो पॉजिटिव नेगेटिव सब कुछ, और रैशनल्स में तो सारे ही आना है। ठीक है जी, अब इस सेट को शो करेंगे। हाँ जी, define star on Q plus by A star B is A B divide by two. अपने आप से पूछिए क्या ये मल्टीप्लिकेशन है? अगर, अगर ये मल्टीप्लिकेशन होता मेरे बेटा तो ए स्टार बी को हम सिम-, सिंपली ए बी लिखते हैं, बट यहाँ ए स्टार बी को ए बी नहीं लिखा है, ए बी बाई टू लिखा है, तो दिस इज नॉट मल्टीप्लिकेशन, यानी वैसे ही चलना पड़ेगा जैसे पिछले क्वेश्चन में चले थे। आइए ग्रुप की सारी एग्जाम्स करें। एग्जाम नंबर वन, थोड़ी देर के लिए या तो उसको क्यू प्लस को क्यू प्लस ही रहने दीजिए या इसको जी बुला दीजिए, समझ रहे हैं? जी लिखना थोड़ा ठीक रहता है बिगनर्स के लिए। आओ मेरे बेटा, सबसे पहले क्लोजर। देखिए लॉजिक, लॉजिक ऑलवेज विंस, मैं कोशिश करूँगा एकदम लॉजिकल चलने की। यस बेटा, अगर ए बी जी में है मेरे बेटा, this implies A comma B Q plus में है। अगर A comma B Q plus में, यानी A is a positive rational, B is a positive rational. अगर मैं दो पॉजिटिव रैशनल्स को मल्टीप्लाई कर दूँ तो वो भी पॉजिटिव रैशनल ही बनेगा, नेगेटिव थोड़े ना हो जाएगा। हाँ जी, अगर मैं इसमें वन बाय टू मल्टीप्लाई कर दूँ, बात बात में बात हो गई। यस, तो बेटा A B divide by two, ये भी क्यू प्लस में। अब ज़रा इसको टाइम नहीं ख़राब करेंगे, टाइम है नहीं हमारे पास ख़राब करने के लिए। ए स्टार बी है बेटा, ठीक है, समझ में आ गया आपको? Yes, this implies A star B G में बिलोंग करेगा। तो बेटा बात बात में ही आपने क्लोजर प्रूव कर दिया। उसके बाद एसोसिएटिव लॉ जैसे पहले लिखा था वैसे लिख दीजिएगा, जैसे पिछले क्वेश्चन में लिखा था वैसे लिख दीजिएगा। Clearly we can show, clearly we can show. कुछ नहीं करना, मार्क्स वगैरह नहीं कटेंगे, डोंट वरी, आपका काम भी हो जाएगा। हाँ जी, एग्जाम नंबर थ्री, आइडेंटिटी। मेरे बेटा अगर ये मल्टीप्लिकेशन होता इमीडिएटली कहते थे आइडेंटिटी वन है। अब यहाँ आइडेंटिटी निकालना पड़ेगा। देखिए जैसे पहले निकाला था, suppose E belongs to G, be its identity, that is A star E equal to A, that is what is A star E मेरे बेटा, A E by two is A. अब देखो Q प्लस का मतलब, Q प्लस का मतलब पॉजिटिव रैशनल्स, अगर पॉजिटिव है तो नॉन जीरो तो है, हैं, अगर नॉन जीरो है तो A से A कैंसिल हो जाएगा ना, वन बाय ए से मल्टीप्लाई कर दीजिए दोनों, दोनों तरफ, आप समझ गए मेरी बात। So E by two is equal one मेरे बेटा, यानी आइडेंटिटी इस बार फर्क आया है, इस बार का आइडेंटिटी टू है। गुड। अब आइए इनवर्स पे। इनवर्स जैसे पहले किया था, ए ले लीजिए, ए का इनवर्स निकाल लीजिए, अभी निकाल लेते हैं। देखो बेटा, suppose A belongs to G and H, अगर ये दोनों सिंबल्स एक दूसरे के इनवर्स हैं, ये और ये, तो दोनों का कॉम्बिनेशन आइडेंटिटी आना चाहिए। Therefore A star A inverse should be equal to identity. हाँ जी मेरे बेटा, इसका क्या मतलब है ए स्टार ए इनवर्स का? A A inverse divide by two, और आइडेंटिटी कितना निकाला आपने अभी? टू। चलिए, that is A inverse is four by, again the same situation, वहीं आके खड़े हो गए। कब डिफाइंड होगा, कब एग्जिस्ट करेगा? जब डिनोमिनेटर नॉन जीरो होगा। अरे भाई जब सब कुछ क्यू प्लस से आ रहा है, सब कुछ नॉन जीरो है, तो फिर ये वन बाय ए डिफाइंड है, दिस इज डिफाइंड। क्लियर हो गया बेटा? तो आई होप ये प्रोसेस आपको क्लियर है। क्लोजर, आइडेंटिटी, इनवर्स, ये सब कैसे करते हैं आप देख लीजिए। यहाँ इसके लिए लिख दीजिएगा clearly we can show, can be shown. Okay, अपना टैलेंट इन सब में दिखाओ, दिखा ही रहे हैं आप लोग तो। खैर ये, ये वाले ग्रुप्स देखिएगा। Show that G L two R and S L two R with respect to dot. ये वाला डॉट, ये वाला डॉट क्या है और ये जी एल एस एल क्या है, उनके लिए देखो बेटा, आप लोगों को तो देखना पड़ेगा। आ जाओ, ये सिंबल देखो जरा आप लोग, sorry, yes, G L N R में क्या आएगा मेरे बेटा और एस एल एन आर में क्या आएगा, इसका फुल फॉर्म भी मैं बता देता हूँ आप लोगों को क्या है इसका full form. G L stand for general linear, S L stand for special linear. Yes, G L N R देखिए पहले क्या चीज़ है। तो जी एल एन आर में होने के लिए ऐसा एन क्रॉस एन मैट्रिक्स लीजिए जिसकी एंट्रीज एक तो रियल है और जो ये वाला काम कर रहा है कि उसका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो हो जाए। ट्वेल्थ क्लास याद करिए, डिटर्मिनेंट नॉन जीरो का मतलब ही मैट्रिक्स इन्वर्टेबल निकालते हैं वहाँ, ठीक है। अब यहाँ ऐसा एन क्रॉस एन मैट्रिक्स लेना है जो कि रियल है और उसका डिटर्मिनेंट वन है। वेट फॉर अ सेकेंड बेटा, ऊपर वाले में नीचे वाले में क्या फ़र्क है या आप कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, प्लीज़ हैव सम सेंस, आप सबको कह रहा हूँ। देखो मेरे बच्चे, डिटर्म ऊपर वाले में डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है, it can be one, it can be minus one, it can be root two, it can be one by root two, it can be any non zero number, कोई भी नॉन जीरो चल जाएगा। लेकिन दूसरे वाले में कोई भी नॉन जीरो नहीं चलेगा। दूसरे वाले में तो determinant has a special value, that is why, that is why इसको बोला जाता है स्पेशल लीनियर। अच्छा जी, अब मैं इसी में थोड़ा सा और एनालाइज करके बता देता हूँ आप लोगों को। बेटा ज़रा साथ रहेंगे और मेरे को ठीक से जवाब देंगे कि कौन यहाँ है और कौन यहाँ नहीं है, प्लीज़। एस एल में होने के लिए मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट नॉन जीरो होना चाहिए, मैं सामने से हट जाता हूँ। एस एल में होने के लिए मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट नॉन जीरो होना चाहिए, और सॉरी जी एल में होने के लिए, not S L, G L. General में in general non zero, special में स्पेशल वैल्यू कैरी कर रहे हैं determinant and that is one. बेटा ये एग्जाम्पल देख देख के बताइए, चार एग्जाम्पल्स बच्चों के लिए। ये मैट्रिक्स लिया मैंने, जल्दी से बताओ जी एल टू आर में होगा या एस एल टू आर में होगा, किसमें होगा? ध्यान से देखेंगे। मैट्रिक्स पहला लिया गया है वन ज़ीरो ज़ीरो टू, फिर लिया गया है one zero zero one, then zero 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 zero, then one zero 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 and lastly it is zero one one zero. आ जाओ मेरे बेटा, अगर आपके पास थोड़े, थोड़ा सा भी दिमाग ठीक से काम कर रहा है आप लोगों को तो आप सही से जवाब दे सकते हैं। पहले वाले में डिटर्मिनेंट कितना है मेरे बेटा? डिटर्मिनेंट इज टू, टू, तो टू वाला डिटर्मिनेंट तो नॉन जीरो में काउंट होगा, यहाँ काउंट होगा। टू वाला डिटर्मिनेंट वन डिटर्मिनेंट में काउंट नहीं होगा, यहाँ नहीं है मेंबर। मतलब this is a member of G L but this is not a member of S L, first thing. Secondly बेटा यहाँ डिटर्मिनेंट वन है, अगर डिटर्मिनेंट वन है तो नॉन जीरो भी तो है, तो यहाँ भी आ गया बेटा, यहाँ भी आ गया। इसका डिटर्मिनेंट जीरो है ना, उसको यहाँ प्रवेश मिलेगा ना यहाँ, आउटसाइड वेट करना पड़ेगा इसको। यहाँ भी डिटर्मिनेंट जीरो है, नॉट अलाउड। लास्ट वाले में determinant is minus one, minus one non zero है लेकिन वन नहीं है। बेटा ये क्लियर हो गया आप लोगों को। अभी सुनिए जरा, अब यहीं से उठाते हैं असली चीज। देखिए ये सिंबल आपको समझना पड़ेगा। पहले तो आपको और हमको जी एल और एस एल का फर्क समझ में आ गया। जी एल जनरल लीनियर, तो ऐसा मैट्रिक्स लेंगे जिसका डिटर्मिनेंट सिंपली नॉन जीरो है, ठीक है। एस एल में ऐसा मैट्रिक्स लेंगे जिसके डिटर्मिनेंट की स्पेशल वैल्यू वन है, वन है। उसके बाद ये एन आर क्या चीज़ है बेटा, ये तो देखना पड़ेगा आपको। What is G L two R? Well notation आप समझ गए। देखो मेरे बेटा, जी एल टू आर में आपको two cross two real matrix लेना है, जी एल थ्री आर में आपको three cross two, three cross three real matrix लेना है। अगर, अगर आपसे ये बोला जाए कि भाई एस एल थ्री सी बताओ, बिल्कुल सही समझे, three cross three complex matrix में बात कीजिए। इसी तरीके से जी एल एन क्यू, हाँ हाँ ठीक है बेटा, N cross N rational matrix में बात करूँ, चलो ये तो समझ में आ गया आपको। अच्छा जी, अब ज़रा ये एग्जाम्पल के बाद एक चीज़ और समझा दीजिए आप लोग, आप इसे पूछ रहे हैं। देखो मेरे बेटा, आप सब लोग What is the meaning of saying A belongs to GL and what is the meaning of saying A belongs to SL? A belongs to GL के लिए डिटर्मिनेंट नॉन जीरो होना चाहिए और A belongs to SL के लिए डिटर्मिनेंट वन होना चाहिए। बस यही नॉलेज हमारे पास है। अब on the behalf of this knowledge, ये जो भी लिया आपने, अब हम एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन करने जा रहे हैं। बेटा जरा ध्यान से देखिएगा। Show that G L two R यहाँ है और एस एल टू आर यहाँ है, these are groups. बेटा ये ऑपरेशन क्या है, यहाँ मैंने डॉट लगा दिया है, आप लिख लीजिएगा मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। हर चीज़ उतना, उतना एलेबोरेट करके तो नहीं लिख सकते हैं यहाँ, तो ये डॉट मैट्रिक्स वाला डॉट है, यानी ये डॉट मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन है। आइए दोनों को मैं करके दिखा देता हूँ आपको फटाफट से, टाइम नहीं खराब करेंगे, जल्दी से आ जाओ। सबसे पहले जी एल का क्लोजर देखेंगे मेरे बेटा। अगर ए बी जी में, जी एल में, okay let me write G L properly, बहुत ध्यान से देखिएगा, बड़ा मजेदार है मेरे बेटा। अगर ए बी जी एल में है तो आपको अभी अभी बताया गया था यहाँ होने के लिए डिटर्मिनेंट नॉन जीरो होना चाहिए, तो जो होना चाहिए वो लिख दीजिए। अगर ये दोनों नॉन जीरो रियल नंबर्स हैं तो इनका जो प्रोडक्ट आएगा वो भी नॉन जीरो रियल नंबर ही आएगा, बिल्कुल आएगा जी। But determinant of product is product of determinant. I hope this is clear to all of you. हाँ जी, जिस भी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है बेटा वो तो जी एल में बिलोंग करेगा। क्लियर हो गया। अब यही चीज़ आप एस एल में भी निका-, निकाल सकते हैं, इसलिए आमने सामने लिखा गया है। तीनों चीज़ें, चारों चीज़ें सब बता देंगे, बोर्ड भले ही भर जाएगा, आपको कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होगा। क्लोजर देखेंगे यहाँ बेटा, आप लोगों को कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होगा। कमियाँ निकालने वाले खूब निकालते रहें, क्या फर्क पड़ता है। अगर ए बी एस एल में है तो this implies determinant of A is one and determinant of B is 1. This implies determinant of A multiplied with determinant of B is 1. But determinant of product is product of determinant. Thank you very much. हाँ जी, जिस मैट्रिक्स का भी डिटर्मिनेंट 1 आएगा वो तो एस एल में बिलोंग करेगा मेरे बेटा, तो this implies A भी बिलोंग कर रहा है एस एल में। क्लियर हो गया दोनों का क्लोजर, दोनों का एसोसिएटिव लॉ मैं एंड में बात कर लूंगा। जरा दोनों में आप आइडेंटिटी के लिए काम करेंगे, आप हमारे साथ आइए ध्यान से देखिएगा, यहाँ का आइडेंटिटी क्या है और यहाँ का आइडेंटिटी क्या है। देखो मेरे बेटा, टू क्रॉस टू में बात कर रहे हैं तो जी एल में क्या लेंगे और एस एल में क्या लेंगे, वही आइडेंटिटी लीजिए जो आप ट्वेल्थ क्लास से लेते आ रहे हैं। One zero zero one, three cross three में one zero zero, zero one zero, zero zero one, हाँ जी वही वाला आइडेंटिटी, वो यहाँ काम करेगा, यहाँ काम करेगा, देखें, देखें जरा कैसे करेगा आइडेंटिटी।
Identity, there exist I equal to 1001 belongs to GL. Wait, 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 I will tell you everything. बेटा इतनी देर से समझा रहा हूँ। जीएल में बिलोंग करने के लिए क्या कंडीशन है? मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट नॉन जीरो होना चाहिए, बस। हाँ, क्या इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है? बिल्कुल है, वन है सर। अरे वन भी तो नॉन जीरो ही होता है यार, ठीक है ना। इट इज सच दैट, हो गया क्वेश्चन खत्म। A I equal to I A equal to A, twelfth class से करते आ रहे हो, इसमें तो परेशानी भी नहीं होगी। अब यही चीज़ यहाँ देखो, आइडेंटिटी, जो चीज़ यूज, जो चीज़ आपने पढ़ी हुई है उसका यूज कर लेते हैं ना। There exist I equal to one zero zero one belongs to S L to R. हाँ जी, ये एस एल में क्यों बिलोंग करेगा? मैं लिख रहा हूँ रीजन भाई, मैं लिख रहा हूँ ना ना ना, ये थोड़ा ना लिखा जाएगा इस बार, इस बार तो वो लिखा जाएगा जिसकी जरूरत है। इस बार आपको डिटर्मिनेंट वन चाहिए। आप ही बता दीजिए इसका डिटर्मिनेंट कितना होता है? वन ही तो होता है, वन ही तो होता है। And it is such that, बाकी rest you know, sorry, A I I A A, ठीक है। यहाँ for all A belongs to G L आप कंपेयर कर लीजिएगा, यहाँ for all A belongs to S L. चलिए इस क्वेश्चन के बाद नेक्स्ट देखो बेटा, क्लोजर हो गया दोनों का, आइडेंटिटी हो गया दोनों का। अब इनवर्स भी देख लीजिए, बहुत ध्यान से देखिएगा, इतने इतने स्पेस में हो जाएगा। देखो यस, बहुत प्यार से बड़े आराम से हो जाएगा। सपोज कोई भी मेंबर ले लीजिए, ए बिलोंग कर रहा है जीएल में, मेरे बेटा अगर ए जीएल में बिलोंग कर रहा है तो क्या उसका इनवर्स भी जीएल में बिलोंग करेगा? कोई भी चीज जीएल में बिलोंग करने के लिए बस एक कंडीशन है, determinant should be non zero. तो अभी देखते हैं कैसे आएगा। देखो मेरे बेटा, अगर ए जीएल में, अगर ए जीएल में, तो इमीडिएटली आपने बोला कि भाई इसका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है, अच्छा अब या तो मैं पूरा इनवर्स निकाल निकाल के बताऊं आपको, ये एक छोटी सी चीज, छोटी सी चीज मैं दोनों में यूज होगी, तुरंत हो जाएगी। देखो मेरे बेटा, A A inverse twelfth class equal to A inverse A equal to identity होता है ट्वेल्थ क्लास से। तो इसका डिटर्मिनेंट, इसका डिटर्मिनेंट और इसका डिटर्मिनेंट बराबर होगा। What is determinant of identity? Be it two cross two, be it three cross three, कोई भी ऑर्डर का आइडेंटिटी मैट्रिक्स। बेटा ये तो वन आ गया। अच्छा, determinant of product is product of determinant, इसको ऐसे लिख सकते हैं, वो दूसरे वाला लिखेंगे तो भी यही आएगा। बेटा जरा बताइए यहाँ से डिटर्मिनेंट ऑफ ए, बेटा अब बड़े हो गए हो यार, ग्रेजुएशन में आ गए हो, आगे की तैयारी कर रहे हो, बड़े बड़े एग्जाम्स की, ENTRANCE एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं आप, क्योंकि ये लेक्चर तो देखना पड़ेगा आपको। समझ में आ गया? Thank you very much. तो what is determinant of A inverse? It is one by, हाँ जी हमेशा ऐसे ही होता है, determinant of A inverse is one by. अब करते हैं इसका इलाज। आइए, suppose A belongs to GL, that is determinant of A is non-zero. Also, also what is determinant of A inverse मेरे बेटा? ये तो one by determinant of A होता है। जल्दी से बताओ, अगर ये नॉन जीरो है तो ये क्वांटिटी वन ओवर दिस, ये भी तो नॉन जीरो ही होगा। क्लियर हो गया आप लोगों को? अगर किसी मैट्रिक्स का for example determinant of A inverse का डिटर्मिनेंट जो है वो नॉन जीरो आया है, तो वो मैट्रिक्स कहाँ बिलोंग करेगा मेरे बेटा? जीएल में। चलिए तो समझ में आ गया, यही चीज यहाँ आती है, इनवर्स यहाँ भी देखेंगे। Suppose A belongs to S L, immediately आपने बोला कि भैया इस बार तो डिटर्मिनेंट वन होगा, कोई बात नहीं, आप हारेंगे नहीं, आप जीतेंगे। Also what is determinant of A inverse मेरे बेटा? अभी तो बताया था one by determinant of A, and because ये वन है तो वन बाय वन तो वन ही होता है। जिस भी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट वन आएगा वो कहाँ बिलोंग करेगा मेरे बच्चे? ए इनवर्स बिलोंग करेगा एस एल। क्लियर हो गया आप लोगों को? देखिए क्लोजर कंपेयर कर लीजिएगा लिखते वक्त, आइडेंटिटी कंपेयर कर लीजिएगा लिखते वक्त, और इनवर्स भी कंपेयर कर लीजिएगा लिखते वक्त। आपको प्रॉपर नोट्स बनाने हैं। और एसोसिएटिव लॉ के लिए बहुत ज़्यादा परेशान मत होइए, मैं स्टेटमेंट बोल रहा हूँ, आप अच्छे से लिख सकते हैं दोनों में। एसोसिएटिव लॉ में clearly we can show A dot B dot C is equal to A dot B dot C. पहले वाले में ए बी कंबाइन कर दो ब्रैकेट्स में, बाद वाले में बी सी कंबाइन कर दो ब्रैकेट्स में, दोनों में यही चीज़ लिखी जाएगी। I hope this is clear to all of you. तो चार अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कर लिए, तीन है वैसे तो, लेकिन इसमें तीन में भी दो पार्ट्स थे और एक बार में ही ये मत समझिए बोर्ड भर दिया है, आपको पूरा प्रॉपरली करके दिखाया गया। चलिए नेक्स्ट। अब इसके बाद तो बेटा फाइनाइट ग्रुप्स होंगे, तो ओके, अभी राइट नाउ, राइट नाउ क्या क्या किया बेटा हम लोगों ने, छोटा सा है, ज़्यादा है नहीं। ये पहला लेक्चर किया आप लोगों ने, ग्रुप का डेफिनेशन किया, उसके बाद आपने एडिटिव ग्रुप समझा, मल्टीप्लिकेटिव ग्रुप समझा, और तीन चार बहुत अच्छे क्वेश्चंस किए हैं जिसमें, जिसमें जैसे इंटीजर्स में प्लस डाला, रैशनल्स में प्लस डाला, वो तो ऑर्डिनरी क्वेश्चन हो गया। आपने आर माइनस माइनस वन में, आर माइनस माइनस वन में ए स्टार बी करके अलग से ऑपरेशन डिफाइन किया था। इसी तरीके से आपने रैशनल नंबर्स में ए स्टार बी अलग से डिफाइन किया था। चलिए पहले लेक्चर यहीं एंड करते हैं, अब हम सेकंड लेक्चर में मिलेंगे। बट जाने से पहले वन, वन, वन थे, वन थे, वन थे जाने से पहले, क्योंकि मैंने एंड में बोला था। देखो कंटेंट वाइज और बुक वाइज, ये आपका कंटेंट है बेटा, नए बच्चों के लिए ज़्यादा कुछ है नहीं यहाँ पे। अभी ग्रुप्स शुरू किए हैं, फिर सब ग्रुप्स भी शुरू करेंगे। ये लेक्चर जितना भी चले, पंद्रह क्लासेस, बीस क्लासेस, पच्चीस क्लासेस, ये सब कुछ आपको ऑर्डर में मिलेगा बेटा। हाँ जी, सही सुना आपने। और टॉपिक करने के साथ साथ हम कुछ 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 एग्जाम के क्वेश्चंस भी डिस्कस करते रहेंगे, कुछ कुछ करते ही रहेंगे, जिससे आपको विश्वास लगे। क्योंकि बच्चा क्या समझता है, कुछ बच्चों के लिए तो अकेडमिक्स की पढ़ाई का कोई महत्व ही नहीं रह गया। अरे भाई वही तो असली पढ़ाई है, उसको करने के बाद ही तो आप ऊपर उठेंगे। ये भी एग्जाम के क्वेश्चन, नए क्वेश्चंस क्यों नहीं अटेम्प्ट कर पाता बच्चा, यही कारण है, उसका बेस ही नहीं ढंग से स्ट्रांग होता। अब आप बेस स्ट्रांग करने चलेंगे तो वहीं फंस जाएँगे। बेटर गाइडेंस ढूंढिए पहले, ये सब कुछ आपको कराया जाएगा। फर्स्ट थिंग। सेकेंडली बेटा बुक्स के बारे में मैं थोड़ा सा बता, थोड़ा सा तो बताना पड़ेगा। यूनिवर्सिटी एग्जाम हो, कॉलेज का एग्जाम हो या कोई ENTRANCE एग्जाम हो, ENTRANCE एग्जाम में फिर वही NET, GATE, T I F R, N B H M, D U M S C, IIT-JAM, yes, ये सारे एग्जाम्स के बारे में बात कर रहा हूँ। ये वाली बुक्स देखिए पहले। हाँ जी, पहली बुक है गैलियन, नाम तो बहुत सुना है आप लोगों ने। दूसरा बुक है खन्ना एंड भामरी, और जो इसका थर्ड बुक है आपका आर कुमार भी चल जाएगा बेटा। Number four group theory for entrance exams.
हाँ जी, सुनिए ज़रा, सुनिए, सुनना पड़ेगा, दो मिनट का टाइम और लेते हैं। बेटा गैलियन है, खन्ना एंड भामरी है, आर कुमार है और ये लास्ट वाला बुक है। गैलियन में बहुत अच्छा से अच्छे से प्रेजेंट किया गया है चीज़ों को। कोई भी बिगिनर, कोई भी नया बच्चा गैलियन का पहला चैप्टर जो ग्रुप्स जहाँ से शुरू हुआ है उधर से ना पढ़े, क्योंकि वो डाईहाइड्रल ग्रुप करके ऐसी पिक्चर्स हैं कि बच्चे कई बार ना मतलब टेरराइज हो जाते हैं। I should not say these words here, but यही सच है। तो शुरू शुरू का चैप्टर ना पढ़े, शुरू का चैप्टर ना पढ़े, वो एक चैप्टर बाद, एक तो जीरो चैप्टर है वहाँ, और देख लीजिएगा पहला चैप्टर जिसमें पिक्चर्स बनी हुई हैं उसको देख के डरना नहीं है, उस, उसको स्किप करके आगे बढ़ जाओ। सर वो कब पढ़ेंगे पिक्चर्स वाला, वो बाद में पढ़ लीजिएगा, हो जाएगा आराम से, मैं मैं बता दूँगा आपको। उसके बाद खन्ना एंड भामरी जो बुक है, खन्ना एंड भामरी, ये खन्ना एंड भामरी सर, खन्ना सर और भामरी सर Delhi University में हमारे यहाँ के एम सी कॉलेज में लेक्चरर्स थे, अब तो रिटायर हो गए हैं, लेकिन इनकी बुक जो है Delhi University की कोर्स बुक रही है दस पंद्रह साल तक, अच्छी किताब है। आर कुमार, ये आपको आर कुमार हर सब्जेक्ट में मिल जाएगी, GROUP THEORY में, रिंग थ्योरी में, लीनियर अलजेब्रा में, मैट्रिक्स स्पेस में, रियल एनालिसिस में, इसमें उसमें सब में, इसमें कई सारी चीज़ें सॉल्व हैं, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें हो गई आपकी, आपका एकेडमिक्स का काम भी कर देगा, एंट्रेंस का काम भी कर देगा। एंट्रेंस के लिए गैलियन भी बहुत अच्छी किताब है। ना ये lastly GROUP THEORY for ENTRANCE exams, बेटा ये मैंने ही लिखी है, जिसको एंट्रेंस की तैयारी करनी है उसके लिए भी है, और अगर एकेडमिक्स की तैयारी बहुत बेहतर तरीके से स्ट्रांग होके करनी है उसके लिए भी है। यस, चौथा जो बुक है, फोर्थ जो बुक है बेटा, बिगनर भी यूज कर सकते हैं। हाँ जी, आप ही के लिए कह रहा हूँ, वो उसमें सब कुछ है, मतलब सॉल्व करके दिया है सब कुछ प्रॉपरली, ऐसे लिखा गया है जैसे आपको क्लास में पढ़ाया जा रहा है। चलिए, इतना सबके बाद आई होप ये लेक्चर आप सबके लिए अच्छा रहा और हम जल्दी मिलेंगे। Thank you very much, thank you.